एक इंसान उतना ही प्रोग्रेस कर सकता है कि जितना वो चीजों को समझ सके। सिर्फ चीजों को नहीं, शब्दों को समझ सके, शब्दों को जान सके। ऐसे कहते हैं, a man is as big as his vocabulary. Simple मतलब यह है कि एक इंसान उतनी ही प्रगति करता है कि जितनी बड़ी उसकी शब्दकोश होती है या जितना उसे ज्यादा शब्द पता होते हैं। मेरे गुरु ब्लेयर सिंगर हमेशा कहते हैं कि अगर कोई शब्द आपकी जिंदगी में आपको ऐसा नजर आ जाए कि जिसका मतलब आपको नहीं पता है और आप वो पढ़ रहे हो, तो पहले उसका मतलब खोजो, उसे समझो और उसके बाद ही आगे बढ़ना। क्योंकि अदरवाइज अगर आप ऐसे ही आगे बढ़ गए तो जो बात उस लेखक ने लिखी है उसका कोई असर आपके दिमाग पे नहीं होता। Now personally मैं हमेशा एक डिक्शनरी अपने पास रखता हूं फिजिकली अपने टेबल पर, कि जब भी मुझे कोई शब्द नहीं पता तो मैं उस डिक्शनरी को रेफर करता हूं। लेकिन अब जमाना जो है वो डिजिटल का है, तो फिजिकल डिक्शनरी को करते हैं माइनस और एक डिजिटल डिक्शनरी को करते हैं प्लस। कैसे? आइए मैं इस समय आपको एक गूगल क्रोम एक्सटेंशन के बारे में बताना चाहता हूं। आप गूगल क्रोम ब्राउजर पे आ जाइए और यहां पर सिर्फ डिक्शनरी लिखिए, डिक्शनरी, और एंटर कर दीजिए। यहां पर आपके पास गूगल की डिक्शनरी आपको मिल जाएगी। इस पर क्लिक कीजिए, इसे ऐड टू क्रोम कीजिए और इस एक्सटेंशन को आप अपने ब्राउजर में ऐड एक्सटेंशन कह दीजिए। अब ये लाल रंग की डायरी, ये किताब आपके ब्राउजर में इंस्टॉल हो चुकी है। ये छुप जाती है इस पजल जैसे छोटे से आइकॉन के पीछे। इसे क्लिक कीजिए और इस लाल किताब को पिन कर दीजिए। ये किताब अब यहां पर मौजूद है। नाउ आप किसी भी वेबसाइट पर जाते हैं और सोचिए कि आप कुछ पढ़ते हैं, जैसे मैं इस समय गूगल में रॉकेट प्रोपल्शन लिखता हूं। मैं ऐसे ही कोई बड़ा शब्द अंग्रेजी का यूज कर रहा हूं और नासा की वेबसाइट पे चला जाता हूं, जहां पर हो सकता है कि कुछ ऐसे शब्द हों जो मुझे ना पता हो, जैसे कि let me see, rocket nozzle यहां पे लिखा हुआ है, रॉकेट नोजल। तो मुझे नहीं पता, मानकर चलिए कि ये नोजल जो होता है ये क्या होता है और मुझे पता करना है। तो अब मेरे पास ऑनलाइन डिक्शनरी है, मैं इसे सिर्फ हाईलाइट करता हूं और अपने रेड किताब पे मैं सिर्फ क्लिक करता हूं, तो यहां पर बिना कुछ टाइप किए इसने मुझे नोजल की, नोजल का जो भी अर्थ है, जो भी डेफिनेशन है वो बता दिया। नोजल इज अ नाउन, इसे आप अ सिलेंड्रिकल और round spout at the end of the pipe और होज और tube used to control a jet of gas और लिक्विड।
एक सेकंड के अंदर बिना कोई और वेबसाइट खोले, बिना किसी किताब को हाथ लगाए या बिना अपना time waste किए मुझे किसी भी शब्द का मतलब एक सेकंड में पता चल जाता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको प्रोपेलेंट क्या होता है नहीं पता है तो प्रोपेलेंट को सिर्फ सिलेक्ट कीजिए और इस लाल किताब पे क्लिक कीजिए और आपको प्रोपेलेंट का मतलब पता चल जाएगा। है ना कमाल की चीज। अब आप इत्मीनान से कठिन से कठिन टेक्स्ट को आसानी से पढ़ भी पाओगे और समझ भी पाओगे। इसमें यह छोटा सा एक्सटेंशन आपकी बहुत मदद करेगा। अगर आपको लगता है कि यह एक्सटेंशन आपके काम का है, आपको इससे फायदा होगा और यूजफुल है, तो चलिए चैट और कमेंट में मुझे एक बार दोबारा यूजफुल लिखकर बताइए, इज दिस यूजफुल? यह है हमारा डिक्शनरी वाला एक्सटेंशन। क्या ऐसा कभी होता है आपके साथ कि आप किसी विषय के बारे में जानकारी हासिल करना चाहते हैं इंटरनेट पर, लेकिन जो लिखकर आता है वो कठिन भाषा में होता है, यूजुअली स्ट्रॉन्ग इंग्लिश में लिखा होता है, और आप सोचते हो कि यार ये क्यों नहीं हिंदी में लिखा है, क्यों नहीं मराठी में लिखा है, क्यों नहीं गुजराती में लिखा है, क्यों नहीं पंजाबी में लिखा है, ताकि मैं इसे आसानी से पढ़ सकता और बहुत बेहतर तरीके से इसे समझ सकता। अब आपको चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको Google क्रोम के एक ऐसे एक्सटेंशन से रूबरू कराने वाला हूं जिसे इंस्टॉल करने के बाद आप इंटरनेट पर किसी भी पेज को किसी भी भाषा में बिना उस पेज को छोड़े translate कर पाएंगे। कैसे होगा ये, आइए मैं आपको Google क्रोम पर ले चलता हूं। आप Google क्रोम के वेब स्टोर पर आ जाइए और यहां पर सर्च एक्सटेंशंस में लिखिए Google Translate, एंटर दबाइए। ये Google Translate ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। इस पर क्लिक कीजिए और ऐड टू क्रोम कर दीजिए। ऐड टू क्रोम करने के बाद आपको ये एक्सटेंशन ऐड करना है। जस्ट ऐड एक्सटेंशन पे क्लिक कीजिए और ये एक्सटेंशन आपके क्रोम ब्राउजर में इंस्टॉल हो चुका है। अब ये पजल के पीछे छुप जाता है, तो इस पर क्लिक करके इसे सिर्फ पिन कर देना है। Google Translate को पिन कर दीजिए। अब होता यह है कि आप किसी बहुत ही कठिन सब्जेक्ट को पढ़ रहे हैं और बहुत इंग्लिश लिखी हुई है और आपको नहीं समझ आ रहा है कि इसका मतलब क्या है, और आप चाहते हो कि ये आपकी भाषा में ये आपको बताए, तो जैसे ही आप किसी पेज पर आ जाते हैं और अगर उस पेज को आपको अपनी भाषा में पढ़ना है तो आपको सिर्फ Google Translate पे क्लिक करना है और इस तरीके से एक Google Translate का ट्रांस बार या एक बार आ जाता है यहां पर।
जो भाषा आपको चाहिए आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर बहुत सारी भाषाएं हैं, बहुत सारी इंडियन भाषाएं भी हैं, इंटरनेशनल भाषाएं भी हैं। तो इसे सिलेक्ट कर लीजिए और जो भी पेज आप देखना चाहते हैं ये सारी की सारी जानकारी उस भाषा में यहाँ पर चेंज हो गई है। हिंदी की जगह अगर आप मानकर चलिए कि इसे आप तमिल में पढ़ना चाहते हैं तो ये सब तमिल में शिफ्ट हो जाएगा। अगर आप इसे मानकर चलिए सिंधी में पढ़ना चाहते हैं तो ये सिंधी में भी चेंज हो जाता है। ये रही सिंधी भाषा जो कि अरबिक की तरह दिखती है, और आप इसे हिंदी, मराठी, किसी भी इंडियन भाषा में चेंज कर सकते हैं। ये रहा मराठी। एक बहुत ही सिंपल प्लगइन, लेकिन आपका काम चुटकियों में आसान कर देगा। कोई भी कॉम्प्लिकेटेड पेज पर आप पहुंचे, Google Translate की मदद से आप आसानी से उसे जिस भाषा में चाहें उस भाषा में पढ़ सकते हैं। अगर आप अपनी भाषा में टाइप करना चाहते हैं बिना किसी हेडेक के, बिना किसी सिरदर्द के, तो आज मैं आपको एक ऐसा गूगल क्रोम का एक्सटेंशन बता रहा हूं जिससे आप कोई भी फॉर्म भर रहे हो, किसी भी चीज पर कुछ भी लिख रहे हो, एक क्लिक से आप अपनी भाषा को चेंज कर सकते हैं और अपने कीबोर्ड से ही अपनी भाषा में आप टाइप कर सकते हैं। आइए आपको मिलाता हूं एक बहुत ही जरूरी प्लगइन से। तो आप गूगल क्रोम वेब स्टोर पे आ जाइए और यहां पे सर्च कीजिए Google Input Tools. ये एक्सटेंशन आपके सामने आ जाएगा, Google Input Tools. इसे ऐड टू क्रोम कीजिए और उसके बाद ऐड एक्सटेंशन कर दीजिए। ऐड एक्सटेंशन, जैसे ही ये एक्सटेंशन ऐड हो जाता है आपके क्रोम में, ये इस पजल के पीछे छुप जाएगा। इस पर क्लिक कीजिए और इस इनपुट टूल को आप सिलेक्ट कर लीजिए। अब आप कहीं पर भी टाइप कर रहे हैं और आपको भाषा चेंज करनी है तो आप यहां से अपनी भाषा को सिलेक्ट कर सकते हैं। Let me give you an example. मैं एक शीट ओपन कर लेता हूं या एक डॉक्यूमेंट में ओपन कर लेता हूं। तो यूजुअली आप गूगल डॉक्यूमेंट यूज कर रहे हैं या आप कोई और सॉफ्टवेयर यूज कर रहे हैं, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड यूज कर रहे हैं, नोटपैड यूज कर रहे हैं, कुछ भी यूज कर रहे हैं, आप उस पर ये यूज कर सकते हैं। अब मैं यहां पे लिखता हूं my name is Sandeep Bansali. इसका फॉन्ट थोड़ा सा बड़ा कर देता हूं ताकि आपको ये नजर आए। तो ये my name is Sandeep Bansali English में टाइप हो रहा है, ठीक है। अब अगर मैं चाहूं कि मुझे हिंदी में टाइप करना है तो मुझे सिर्फ इस Google इनपुट टूल पर क्लिक करना है और मुझे इसके एक्सटेंशन के ऑप्शंस में जाना है। जो भाषा में मैं लिखना चाहूं उस भाषा का कीबोर्ड मुझे सिलेक्ट करना है। तो जैसे मैं हिंदी में लिखना चाहता हूं तो मैं इस समय यहां पर हिंदी, जो ये अ वाला सिंबल है, ये अ वाला सिंबल ये जो है इसे सिलेक्ट कर लेता हूं। इसे मैंने सिलेक्ट कर लिया, डबल क्लिक किया, ये यहां पे आ चुका है। ओके, ये अ वाला जो है ये यहां पे आ चुका है। मैं दोबारा अपने शीट पर हूं, अपने डॉक्यूमेंट पर हूं, और अब जब मैं इस टूल पे क्लिक करता हूं तो ऊपर अ यानी हिंदी लिखकर आ गया है। अब मैंने इसे सिलेक्ट किया है। सिलेक्ट करने के बाद पांच दस सेकंड कभी-कभी ये लेता है एक्टिवेट होने के लिए, तो थोड़ा सा इत्मीनान रखिएगा। और फिर आप यहां पे easily type कर सकते हैं, मेरा नाम संदीप बंस बंसाली है। इजी पीजी, एक सेकंड के अंदर आप हिंदी, मराठी, बंगाली, गुजराती जिस भाषा में चाहे उस भाषा में टाइप करना शुरू कर सकते हैं किसी भी सॉफ्टवेयर में या किसी भी टूल पर, चाहे आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड यूज कर रहे हैं, नोटपैड यूज कर रहे हैं या कोई फॉर्म भर रहे हैं, आप इंग्लिश, हिंदी, मराठी किसी भी भाषा में टाइप कर सकते हैं एक क्लिक ऑफ द बटन से। नाउ अगर आपको लगता है कि ये एक्सटेंशन आपको हेल्प कर सकता है तो चलिए चैट में इसके लिए एक बार यूजफुल लिखकर बताइए। Is this useful guys? हम सब जानते हैं कि गूगल जो है वो हमें हमारे इंटरेस्ट के बेसिस पर एडवर्टीजमेंट दिखाता है। इसे शॉर्ट फॉर्म में आई बी ए कहते हैं, इंटरेस्ट बेस्ड एडवर्टाइजमेंट। कभी-कभी बोर हो जाता है, हमें ऐसे लगता है यार गूगल क्यों हमें ये सारी एडवर्टीजमेंट्स दिखा रहा है, ये बंद क्यों नहीं कर देता। तो गूगल आपकी प्राइवेसी को रिस्पेक्ट करता है और अगर आप चाहेंगे तो गूगल आपको आपके इंटरेस्ट पर बेस्ड एडवर्टीजमेंट्स दिखाना बंद कर सकता है। कैसे? आइए आपको एक ऐसे एक्सटेंशन से मिलाता हूं जो गूगल ने ही बनाया है ताकि आप I B A interest based advertisement में से आउट हो सकें, या जिसे हम कहते हैं कि ऑप्ट आउट हो सकें, कि आप चाहकर उसमें से बाहर जा सकते हैं। कैसे होगा आइए मैं बताता हूं। क्रोम के वेब स्टोर पर आ जाइए और यहां पर लिखिए I B A opt out, O P T opt out by Google, I B A opt out. ये गूगल क्रोम का एक्सटेंशन आपको मिल जाएगा, इस पर क्लिक कीजिए।
ऐड टू क्रोम कीजिए, ऐड एक्सटेंशन का बटन दबाइए और ये एक्सटेंशन जो है ये आपके ब्राउजर में इस समय ऐड हो चुका है। नाउ ये इस पजल के पीछे छुप जाएगा, इस पर क्लिक कीजिए और इसे आप अब पिन कर दीजिए, बस पिन कर दीजिए। ओके, इसे आप पिन कर दीजिए। अब होता यह है कि आप किसी वेबसाइट पे चले जाएं जहां पर Google के एड्स हैं, जैसे कि यहां पर आप देखोगे यहां पे बहुत सारे Google के एड्स आपको नजर आ रहे हैं। आपको सिर्फ इस एक्सटेंशन पर क्लिक करना है। एक बार आप ये एक्सटेंशन अपने क्रोम के ब्राउजर में इंस्टॉल कर देंगे तो Google आपके इंटरेस्ट के बेसिस पर आपको ऐड दिखाना बंद कर देगा और जनरल तरीके से आपको एड्स दिखनी शुरू हो जाएंगी। इससे आप अपनी प्राइवेसी को भी थोड़ा बहुत कंट्रोल कर पाते हैं और साथ ही साथ सिर्फ कस्टमाइज्ड एड्स नहीं, बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट एड्स को भी आप देख पाओगे। छोटा सा एक्सटेंशन है, यूज करके देखिए। अगर आपको लगता है कि ये यूजफुल है तो चैट और कमेंट में मुझे यूजफुल लिखकर बता सकते हैं। साथ में अगर आपको कोई एक्सटेंशन पता है जो बहुत ही इंटरेस्टिंग है और आप यूज करते हैं और आपको उसका बहुत फायदा होता है तो चैट या कमेंट में लिखकर मुझे उस एक्सटेंशन के बारे में बताइए। बहुत ही जल्द उस एक्सटेंशन को मैं यूट्यूब पर और अपने कोर्सेज के माध्यम से सबको सिखाना शुरू कर दूंगा और आपको एक बार थैंक यू भी कहूंगा। उम्मीद करता हूं कि जो एक्सटेंशंस आपने आज यहां पर सीखे ये आपके काम आएंगे और आप इनका इस्तेमाल जरूर करेंगे।